नमस्कार दोस्तो स्वागत है हमारे इश्गुरु ग्यान अर्वेदा चैनल में दोस्तो आज हम आप सभी को बताएंगे बरही मचली खाने से होने वाले बेनिफिक यानी फायदे के बारे में लेकिन आगे जानने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए तथा बगल में दिक्रे घंटी को दबा दीजिए ताइकि होर एक महत्पन वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले मिलती रहें दोस्तो हम लोगों में से जादा तर लोग मचली खाना तो जानते हैं लेकिन मचली खाना स्वाइस के लिए बहुत फायदेमंद है लेकिन मचली खाने से सरीर में किन किन अंको फायदा पहुनता है और किस तरह से काम करता है सायद बहुत ही कम लोगों को पता है जब भी मचली खाने की बात होती है तो लोग कहते हैं कि जो लोग मचली जाता खाते हैं उनके बाल लंबे काले घने होते हैं साथी उनकी आखे खुशूरत होती हैं और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मचली खाने से न केवल बाल खुबसूरत बनते हैं बलकि इनसे कई ऐसे बेनिफिट मिलते हैं तो मचली में लो फैट होता है और बहुत ही अधिक मात्रा में प्रोटीन ओमेगा थेरी फैटी एसीड पाया जाता है जो हम सभी के स्वायत के लिए बहुत ही फायदे मंद रहें तो आएए आगे जानते हैं गरई मचली खाने के कुछ महत्पून बेनिफिट यानि फायदे के बारे में फायदे नमबर वन कैंसर से बचाव अगर आप कैंसर जैसी समस्यावों से हमेशा हमेशा के लिए बचना चाहते हैं आप आज से ही खाने में गरई मचली का इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए क्योंकि गरई में omega-3 fatty acid ज्यादा मत्रा में पाया जाता है जिससे breast cancer, prostate cancer जैसी समस्यां ही नहीं होती है इसके अलावा फायदे no.2 दिमाग तेज रखने में फायदे मंद दोस्तों अगर आप गरई मचली का 7 रोजाना अपने खाने में करते हैं तो आपका दिमाग कंप्यूटर से भी तेज काम करने में मदद करेगा इसके अलावा फायदे no.3 शरीर की खोई हुई ताकत को फिर से दुबारा लाने में सहाय दोस्तों अगर आप अपने एस्टेमिना पावर खोई चुके हैं या सारीरी कमजोरी से परसान हैं या नपुशकता जैसी प्रूगलम आपको मौसूस हो रही हो तो आप आज से ही गरई मचली खाना शुरूप कर दिजिए क्योंकि गरई मचली खाने से आपकी एस्टेमिना पावर फिर से दुगुना बढ़ जाएगी और आप अपने हसीन लम्हों के साथ सुख में जीवन का अनंद उठा पावोगी इसके अलावा फायदे नंबर फोर बालों को मजबूत वा घने वा काले रखने में फायदे मंद जोस्तो अगर आपके बाल सफेद हो रहे हो या आपके बाल पतले हो रहे हो या ज्यादा मात्रा में टूत रहे हो जड़ रहे हो तो आप अपने अहार में याने खाने में शुगर की समस्यावों में फायदे मंद, अगर आप सुगर की समस्यावों से परसान हैं, तो आप आज से ही गरई मचली खाना शुरू कर दीजिए, प्यूंकि गरई मचली में न फैठ होता है, और न कोई सुगर लेवल का फर्क पड़ता है, तो दोस्तों ये ते गरई मचली खाने के कुछ महत्पूर बेन फिर उमीद करता हूँ कि यह जनकारी आप सभी को अच्छी लगी होगी तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद